जय श्री श्याम दोस्तों। बाबा श्याम को हम अपनी अर्जी लगाकर अपनी किसी भी इच्छा के लिए बाबा से कैसे कुछ भी मांग सकते हैं। लेकिन अभी सवाल यहाँ पर ये आता है कि बहुत सारे लोगों को पता ही नहीं है कि बाबा श्याम है कौन। श्याम नाम सुनकर सबको लगता है कि ये कृष्ण जी का ही कोई स्वरूप होंगे। तो हम आपको बता देते हैं कि कृष्ण जी का ही स्वरूप है। भगवान श्री कृष्ण के वरदान से ही बाबा श्याम बने हैं। अब बाबा श्याम है कौन? सबसे पहले हमें ये तो पता होना चाहिए कि जिनसे हम अरदास करने जा रहे हैं, जिनसे हम अपनी इच्छा बोलने जा रहे हैं, वो है कौन? अभी तक बहुत लोगों को पता ही नहीं है कि बाबा श्याम सच में है कौन। तो आप एक बार इस वीडियो को देख लीजिए। जिन्हें पहले से ही पता है बाबा श्याम कौन है तो उनके लिए मैं बहुत खुश हूँ कि वो मेरे बाबा को जानते हैं। और जो नहीं जानते हैं, वो इस वीडियो को सुनकर, देखकर मेरे बाबा को जान लीजिए। बहुत बड़ी बात तो मैं नहीं करूँगी, बस इतना कहूँगी कि अगर आपने दिल से मेरे बाबा को मानना शुरू कर दिया ना, जिस दिन से आपने उसे अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लिया, उस दिन से आपकी ज़िंदगी ना बदल दे तो मेरा नाम बदल देना। आप सबको भी जानकर ये आश्चर्य होगा कि आज से चार पाँच महीने पहले तक मैं भी बाबा श्याम को नहीं जानती थी। झूठ नहीं कहूँगी, मैं भी बाबा श्याम को नहीं जानती थी। मैं जानती थी कि बाबा श्याम कौन है, पर वो क्या है, उनकी पूरी कहानी क्या है, मैं इस बारे में बिल्कुल भी नहीं जानती थी। इतिहास जानती हूँ, इसलिए उनके बारे में जानती थी, पर उनके महात्म को नहीं जानती थी। सच कह रही हूँ, पाँच महीने तक मैं बाबा श्याम को नहीं जानती थी। पहली बार मैं अगस्त में, सितंबर, अगस्त में बाबा श्याम के द्वार पर गई थी। गई तो थी अकेली, पर आई नहीं हूँ अकेली। और तब का दिन है, आज का दिन है। मैं अपने घर परिवार, अपने पति से झूठ बोलकर खाटू जाती हूँ। मुझे नहीं पता कि उस दरबार ने मेरे ऊपर क्या जादू किया है, लेकिन कोई तो है जो मुझे बार बार वहाँ पर खींच कर लाता है। और जिस दिन से मैंने खाटू धाम में पैर रखा है ना, मेरी ज़िंदगी सच में बदल गई है। जो काम मेरे आज तक नहीं बन रहे थे, उन्होंने बनना शुरू कर दिया है। तो मैं चाहती हूँ कि आप सब भी मेरी बातों को सुने, समझे, माने और अब तक आपकी जो बिगड़ी हुई ज़िंदगी थी वो सही ट्रैक पर आ जाए। इसके लिए आप भी एक बार मेरे बाबा श्याम के बारे में ज़रूर जान लीजिए। जो पहले से ही मेरे बाबा को जानते हैं, उनको जय श्री श्याम। महाभारत के युद्ध के बारे में कौन नहीं जानता? महाभारत के युद्ध में सब लोग भीम को तो जानते होंगे। भीमसेन के पुत्र थे घटोत्कच। घटोत्कच की ही संतान थी बर्बरीक।
घटोत्कच और माता मौरवी के लाल थे बर्बरीक। उनके बाल बर्बर शेर की तरह थे, इसलिए उनका नाम बर्बरीक पड़ा। चौदह वर्ष की आयु में उन्होंने अपनी माता के आशीर्वाद से भगवान शिव और नौ देवियों की तपस्या की, जिसकी वजह से उन्हें तीन चमत्कारी बाण मिले। वो तीन बाण ऐसे थे कि वो तीन लोगों को समाप्त कर सकते थे। बर्बरीक के मन में महाभारत का युद्ध देखने की प्रबल इच्छा जागृत हुई, जहाँ पर इतने बड़े बड़े महायोद्धा लड़ रहे हैं। उन्होंने भी अपनी माता से कहा कि मैं उस युद्ध को देखने जाना चाहता हूँ। तो उनकी माता मौरवी ने उनसे दो वचन लिए कि बेटा तू अगर जा ही रहा है तो अगर ज़रूरत पड़े तो तुम उस पक्ष से युद्ध करना जो पक्ष हार रहा होगा, तुम हारे का सहारा बनना। और दूसरा वचन कि तुमसे रास्ते में कोई भी कुछ भी मांगेगा तो तुम इनकार मत करना। अपनी माँ को दो वचन देकर बर्बरीक महाभारत के युद्ध को देखने के लिए चल पड़े। अब हमारे कृष्ण कन्हैया, वो तो सब कुछ जानते हैं। जब उन्होंने देखा कि बर्बरीक युद्ध की तरफ़ आ रहा है, उन्हें तो सब कुछ पहले से ही ज्ञात था। इसीलिए उन्होंने एक ब्राह्मण का भेष बनाया और बर्बरीक के पास पहुँच गए। बोले, बर्बरीक, कहाँ जा रहे हो? बर्बरीक ने ब्राह्मण देवता को प्रणाम करके कहा कि मैं महाभारत का युद्ध देखने के लिए जा रहा हूँ। ब्राह्मण देवता ने कहा कि बेटा, अपनी आयु को देख और वहाँ पर देख जाकर के कितने महा बड़े महाबली योद्धा वहाँ पर युद्ध कर रहे हैं, तो उस युद्ध में क्या करेगा? बोले, वैसे तो मैं देखने जा रहा हूँ ब्राह्मण देवता, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं लड़ूँगा भी। ब्राह्मण देवता ने कहा, बातें तो बड़ी बड़ी कर रहा है, तेरे पास ना तो सेना है, ना ही तेरे पास कोई सामान है, तो युद्ध कैसे करेगा? बर्बरीक ने कहा, ब्राह्मण देवता, मेरे ये तरकस में जो तीन बाण दिखाई दे रहे हैं ना, ये तीन बाण तीन लोगों को खत्म कर सकते हैं। ब्राह्मण देवता ने कहा, बातें बहुत बड़ी कर रहा है बेटा, मुझे प्रमाण दिखा। पास में ही पीपल का पेड़ लगा हुआ था। ब्राह्मण देवता ने कहा, तू अपनी शक्ति दिखा मुझे कि तेरे इन तीन बाणों में कितनी शक्ति है। इस पेड़ में लाखों पत्ते हैं, एक ही बाण से क्या इन सारे पत्तों को भेज सकता हूँ? बर्बरीक ने कहा, बिल्कुल भेज सकता हूँ। श्री कृष्ण ने एक पत्ता अपने पैर के नीचे दबा लिया, ये सोचकर कि मैं भी तो देखूँ कि क्या ये इस पत्ते को भेज सकता है। बर्बरीक ने एक ही बाण से उन सारे पीपल के पत्तों को भेद दिया और वो तीर बाण जा करके श्री कृष्ण के पैर के ऊपर घूमने लग गया। बर्बरीक ने कहा, ब्राह्मण देवता, पैर हटाइए, एक पत्ता आपके पैर के नीचे है।
श्री कृष्ण मान गए कि अगर ये युद्ध में चला गया तो एक एक को ढूंढ ढूंढ के मारेगा। उन्होंने कहा कि अच्छा बेटा, ये बता, तू जा रहा है तो युद्ध करेगा किसकी तरफ़ से? बर्बरीक ने कहा, अपनी माँ को वचन देकर आया हूँ, जो हारेगा उसकी तरफ़ से युद्ध करूँगा। ब्राह्मण देवता ने कहा, ये कैसा वचन है? हारे का सहारा? अगर तू कौरवों की तरफ़ से युद्ध करेगा तो पांडव हारने लगेंगे, तू पांडवों की तरफ़ चला जाएगा। अगर पांडवों की तरफ़ से युद्ध करेगा तो कौरव हारने लगेंगे, तू उनकी तरफ़ आ जाएगा। ऐसे तो युद्ध का कोई परिणाम नहीं निकलना। तो बर्बरीक ने नतमस्तक होकर कहा तो फिर आप ही कोई उपाय बताइए। ब्राह्मण देवता ने कहा, कलयुग में पृथ्वी के कल्याण के लिए एक शीस का दान चाहिए। उस शीस का दान कोई तीन ही महायोद्धा कर सकते हैं, या तो भगवान श्री कृष्ण, या तो अर्जुन, या फिर तुम बर्बरीक। अर्जुन को युद्ध खेलना है, इसलिए उसका शीस नहीं ले सकता। श्री कृष्ण को युद्ध रचना है, इसलिए उसका शीस नहीं ले सकता। बचे तुम तो कलयुग में पृथ्वी के कल्याण के लिए अपना शीस दान में दो। बर्बरीक ने बोला, मैं अपनी माँ को वचन देकर आया हूँ कि रास्ते में कोई कुछ भी मांगेगा, मना नहीं करूँगा। लेकिन एक ब्राह्मण होकर के आप शीस का दान मांग रहे हो तो आप एक ब्राह्मण नहीं हो सकते हो। मुझे अपना असली रूप दिखाइए, मैं मौरवी का लाल आपको शीस दान में दूँगा। भगवान श्री कृष्ण अपने विराट रूप में आते हैं और बर्बरीक अपने शीस का दान देते हैं। श्री कृष्ण बोलते हैं, तुमने अपना शीस मुझे दान में दिया है, बोलो तुम्हारी क्या इच्छा है? बर्बरीक ने कहा, प्रभु, योद्धा था, युद्ध लड़ने आया, लड़ नहीं पाया, युद्ध देखने की इच्छा है, मैं पूरा युद्ध अपनी आँखों से देखना चाहता हूँ। श्री कृष्ण ने उस शीस को अमृत पिलाया और बोला कि जब तक ये महाभारत का युद्ध चलेगा, तुम्हारा शीस जीवित रहेगा और तुम पूरा युद्ध देख सकते हो। एक ऊँची चोटी पर उनके शीस को विराजमान कर दिया। अट्ठारह दिनों तक चले इस युद्ध में बर्बरीक ने एक एक चीज़ को देखा। युद्ध समाप्त होने के बाद पांडवों को अहंकार हो गया कि इस युद्ध को हमने जिताया है। इसलिए वो श्री कृष्ण के पास पहुँचे कि बताइए कि हम में से इस युद्ध को किसने जिताया है, वरना हम आपस में ही लड़ते रहेंगे। श्री कृष्ण ने कहा, मैं तो तुम्हारा सारथी था, मैंने तो कुछ नहीं देखा। तो अब क्या किया जाए? श्री कृष्ण बोले, उस शीस के पास चलो, उसने सारा युद्ध अपनी आँखों से देखा है। वहाँ पर जाकर जब पांडवों ने पूछा तो बर्बरीक ने कहा कि क्यों फिजूल में ही घमंड करते हो? इस युद्ध को सिर्फ़ श्री कृष्ण ने जितवाया है। पूरे महाभारत के युद्ध में मैंने सिर्फ़ एक ही चीज़ देखी। श्री कृष्ण का सुदर्शन चक्र चल रहा था। मरने वाला भी श्री कृष्ण था और मारने वाला भी श्री कृष्ण था। और द्रौपदी को मैंने काली के रूप में खप्पर में खून पीते हुए देखा। ये बात श्री कृष्ण को इतनी अच्छी लगी कि उन्होंने बाबा को वरदान दे दिया कि आज के बाद तुम मेरे श्याम नाम से जाने जाओगे।
जो तेरा, जो कलाएँ मेरे अंदर हैं, वो सारी कलाएँ तुम्हारे अंदर आ जाएँगी। जैसे जैसे कलयुग बढ़ेगा, श्याम नाम का प्रचार हर घर घर में होगा। और कलयुग में अगर कोई बाबा श्याम पुकारेगा तो उसकी रक्षा वृंदावन वाला श्याम नहीं, तुम खाटू वाला श्याम बनकर करेगा। तो ये थी मेरे बाबा श्याम की कहानी, कथा। श्री कृष्ण के अवतार से बर्बरीक बाबा श्याम बने हैं। उनका शीश खाटू में प्रकट हुआ था। और बाबा श्याम हारे का सहारा है। जो पूरी दुनिया से हार चुका है, वो एक बार मेरे बाबा के पास चले जाना, उसका काम ना बन जाए तो मेरा नाम बदल देना। और जो खाटू नहीं जा सकते हैं, आपके घर से खाटू बहुत दूर है तो आप अपने आसपास गूगल में सर्च कीजिए या किसी से पता कीजिए कि बाबा श्याम का मंदिर कहाँ पर है। आप बाबा को वहाँ पर जाकर अरदास लगा सकते हैं। बाबा का अरदास लगाने का तरीका बहुत ही साधारण सा है। आपको एक सूखा नारियल लेना है और आपको एक रेड पेन लेना है। वो रेड पेन बिल्कुल नया होना चाहिए और इस, उसे कोई चला कर ना देखे, सिर्फ़ आप ही उसे चलाइएगा। एक पेपर लीजिए और उसके ऊपर अपनी इच्छा को लिखिए। किसी एक ही इच्छा को लिखिएगा, ये नहीं कि आप दो चार इच्छाएँ एक साथ लिख दीजिए। और जो भी इच्छा लिखिएगा उसको इस तरह लिखिएगा कि उसमें कहीं भी नहीं शब्द नहीं आना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आपका काम नहीं चल रहा होगा तो आपको ये नहीं लिखना है कि बाबा मेरा काम नहीं चल रहा है। आपको ये लिखना है कि बाबा मैं इस वक्त बहुत परेशान हूँ, मुझे रास्ता दिखाइए। सबसे ऊपर पेपर पे जय श्री श्याम, जय हनुमान लिखना है और नीचे अपनी इच्छा को लिखना है। फिर उस पेपर के अंदर आपको 11, 21, इक्यावन जितनी आपकी श्रद्धा है आप उतने पैसे रख दीजिए। इसके बाद मौली कलावा होता है, उस नारियल के ऊपर उस पर्ची में पैसे लपेट के रखिए और उसके ऊपर उस मौली कलावे को बाँध दीजिए। उसे तोड़िएगा मत, वो पूरा कलावा उसी नारियल में लगा रहने दीजिए और वो पेन भी उसी नारियल में फंसा दीजिए। आप किसी भी श्याम मंदिर में आप जाइए और वहाँ पर जाकर पुजारी को, पुजारियों को सब पता होता है, आप जाकर के पुजारी को दे दीजिए। और उस पर्ची में जो भी अरदास लिखी है उसे आप बांधने से पहले एक बार बाबा श्याम को पढ़कर ज़रूर सुनाइएगा। मंदिर में भी जाइएगा तो पुजारी से कहिएगा कि आपकी अरदास बाबा को पढ़कर सुना दे। फिर आप देखिएगा किस तरह आपकी अरदास भी पूरी होती है, आपके काम भी पूरे होते हैं। और आप एक हो सके तो बाबा की एक किताब ले आइएगा या फिर आजकल तो गूगल पे मोबाइल में सब कुछ निकल आता है। बाबा की स्तुति चालीसा और बाबा की आरती इकतालीस दिनों तक लगातार कीजिएगा। फिर आप देखिए कैसे आपकी ज़िंदगी में चमत्कार नहीं होते हैं। मेरा बाबा हारे का सहारा है, वो आपको भी सहारा ज़रूर देगा। बस दिल से याद करके देखो, दिल से मान कर देखो। मेरा बाबा आपकी तकदीर ना बदल दे तो मेरा नाम बदल देना। मैं बार बार बोल रही हूँ मेरा नाम बदल देना, क्योंकि मैंने खुद महसूस किया है उस शक्ति को, उस ताकत को। तभी इतने विश्वास के साथ मैं ये वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि मुझे विश्वास है कि मेरा बाबा कभी किसी को हारने नहीं देगा।
अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। हारे का सहारा बाबा श्याम हमारा।